Hello friends, welcome to my channel learn with Mahi. आज 25 October 2022 है और आज के current affairs के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं वो हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और उससे रिलेटेड फैक्ट्स भी मैं आपको बताऊंगी। तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखना और आज के क्वेश्चंस की PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram Channel से। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, लिंक पर क्लिक करके आप ग्रुप ज्वाइन भी कर सकते हैं। वहां आपको सारी PDF एक जगह मिल जाएंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। First question is, Mercer CFS global pension index में भारत कौन से स्थान पर रहा है? So correct answer is D, इकतालीसवें। सेकेंड क्वेश्चन इज, पहली खेलो इंडिया महिला जूडो नेशनल लीग किस शहर में आयोजित की गई है? So correct answer is D, New Delhi. इस लीग का आयोजन जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया और खेल मंत्रालय ने मिलकर किया। थर्ड क्वेश्चन इज, किस शहर में रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ अभियान फिर से शुरू किया जाएगा? So correct answer is D, Delhi. प्रदूषण को कम करने के लिए और तेल की खपत कम करने के लिए यह अभियान फिर से शुरू किया जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन इज, कौन सा राज्य अरुणोदय नकद लाभार्थियों की सूची में संशोधन करेगा? So correct answer is A, Assam. इस योजना के तहत लाभार्थियों को बारह सौ पचास रुपये अनुदान प्रति माह मिलता है। Fifth question is, youth business international global young entrepreneur of the year 2022 पुरस्कार किसे दिया गया है? So correct answer is B, Niranjan Oval. Sixth question is, किस बैंक ने डीएक्स 2022 पुरस्कार प्राप्त किया है? So correct answer is B, Karnataka bank. Seventh question is, heat wave के कारण भारत को सकल घरेलू उत्पाद में कितने प्रतिशत का नुकसान हुआ है? So correct answer is C, 5.4%। Eighth question is, LG V K Saxena ने कितने जिला सैनिक बोर्डों की स्थापना को मंजूरी दी है? So correct answer is A, चार। नाइन्थ क्वेश्चन इज, किसे कर्नाटक रत्न पुरस्कार दिया जाएगा? So correct answer is A, Puneeth Rajkumar. Tenth question is, किस देश में राष्ट्रपति की शक्तियों को कम करने वाला संवैधानिक संशोधन पारित किया गया? So correct answer is A, Sri Lanka.
Eleventh question is DGCA ने किस राज्य के जयपुर हवाई अड्डे को लाइसेंस प्रदान किया है? So correct answer is C Orissa. Twelfth question is Ram Janmabhoomi Ayodhya में दीपावली के शुभ अवसर पर कितने दिए जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया? So correct answer is A सत्रह लाख। थर्टींथ क्वेश्चन इज अमेरिकी करेंसी पर फीचर होने वाली पहली एशियाई अमेरिकी एक्ट्रेस कौन बनेंगी? So correct answer is D Anna May Wong. Fourteenth question is किस राज्य में रीड अलोंग ऐप का शुभारंभ किया गया? So correct answer is C Chhattisgarh. Fifteenth question is Barnawapara अभ्यारण्य से कितने बायसन को बेहोश कर कोरिया नेशनल पार्क में शिफ्ट किया जा रहा है? So correct answer is D पचास। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन इज इस वर्ष लगभग कितने लाख मीट्रिक टन धान का उपार्जन अनुमानित है? So correct answer is B 110 lakh metric ton. Seventeenth question is किस आईआईटी ने 2021-2022 के लिए राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है? So correct answer is D IIT Madras. Eighteenth question is June 2023 में कौन चंद्रयान थ्री लॉन्च करेगा? So correct answer is A ISRO. Nineteenth question is तिल दिवस कब मनाया गया है? So correct answer is D तेईस October. Twentieth question is किसने पहला वैश्विक पुलिस मेटावर्स लॉन्च किया है? So correct answer is C Interpol. Thanks for watching my video. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें। Thank you.